हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम अपनी डिज़ाइन सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए बात करेंगे दस बाय दस की Parallel kitchen के बारे में। दस बाय दस की इस Parallel kitchen के अंदर हमारी जो वॉल है उसमें आमने सामने की वॉल जो दस फुट बाय दस फुट की है, उसके अंदर हमारी modular kitchen किस तरीके से डिज़ाइन की जा सकती है, उसका वर्किंग ट्रायंगल उसकी डिज़ाइनिंग करने में किस तरीके से हेल्प करता है, इसमें क्या मटेरियल यूज़ करना चाहिए, क्या हमारे शटर की क्वालिटी और फिनिश होनी चाहिए, इसके अंदर जो कैबिनेट्स हैं वो किस क्वालिटी के बनने चाहिए, इन सभी के बारे में बात करेंगे। तो देर ना करते हुए शुरुआत करते हैं आज का ये वीडियो, और उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी अपील। नमस्कार दोस्तों, मैं कुलदीप शर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है MrTechkraft. और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो बताना चाहूँगा हमारा जो चैनल है वो modular kitchen से रिलेटेड इन्फॉर्मेशंस को वीडियो के जरिए लाता रहता है। और अगर आप भी चाहते हैं कि इस तरह की इन्फॉर्मेशंस वीडियो के जरिए आपको मिलती रहे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और नीचे बेल आइकॉन पे ऑल का बटन जरूर दबाइएगा, जिससे हमारे सारे वीडियोज़ के लेटेस्ट अपडेट आपको मिलते रहें। तो दोस्तों चलते हैं आज के इस वीडियो के मेन टॉपिक पे, यानी कि दस बाय दस की Parallel kitchen के बारे में। तो सबसे पहले आप ये देख रहे हैं स्क्रीन पे दस बाय दस का जो ये Parallel kitchen है, इसके यू शेप प्लान को, ये इसका जो किचन का फ्लोर एरिया है ये दस बाय दस की Parallel kitchen है। इसके अंदर हमारी लेफ्ट साइड की वॉल पे सबसे पहले रेफ्रिजरेटर प्लान किया गया है और और इसी वॉल के सबसे लास्ट वाले एरिया में सिंक प्लान किया गया है। राइट साइड में आपका कुकिंग एरिया यानी कि जो चिमनी पार्ट है वो प्लान किया गया है। अब इसके अंदर बात करते हैं अपने वर्किंग ट्रायंगल की। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते ही हैं, वर्किंग ट्रायंगल का मतलब हो जाता है जो इसके तीन मेन कंपोनेंट्स हैं, यानी कुकिंग एरिया, सिंक एरिया और रेफ्रिजरेटर एरिया। इन तीनों के अंदर जो एक वर्किंग ट्रायंगल बनता है, इसका मतलब होता है कि हमारी जो किचन है उस समय जब भी कोई उस किचन में काम कर रहा होता है वो बिना किसी बैरियर, बिना किसी रुकावट के ईजीली काम कर सके और कहीं ऐसा ना हो कि सिंक वाले एरिया में जो लोग काम कर रहे हैं वो फ्रिज वाला या कुकिंग वाले एरिया को डिस्टर्ब करते हैं। जैसा कि जनरली होता है कि जब किचन का साइज़ हमारा छोटा होता है तो सिंक एरिया और जो कुकिंग एरिया होता है वो बहुत नियर बाय कई बार प्लान कर दिया जाता है, जिसकी वजह से ये दोनों जो लोग वहाँ काम कर रहे होते हैं वो आपस में लगातार टकराते रहते हैं और प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। वर्किंग ट्रायंगल का हमेशा बिल्कुल ध्यान रखिएगा, इससे आपका जो है वर्किंग बहुत ईजी हो जाता है और बेहतर तरीके से आप अपने किचन के अंदर काम कर सकते हैं। अब एक एक करके हम चलते हैं आपका वॉल के एलिवेशंस पे। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे हम अपनी लेफ्ट साइड वाली वॉल की, जहां पे हमारा रेफ्रिजरेटर और सिंक प्लान है। तो अब आप देखेंगे हमारा जो ये एलिवेशन है, इस एलिवेशन में आपको दिखाई दे रहा है कि जो हमने मार्किंग की हुई है अपने कैबिनेट्स के ऊपर, जैसे कि अगर आप डिज़ाइन के अंदर देखते हैं, सबसे पहले हमने रेफ्रिजरेटर को प्लान किया गया है। रेफ्रिजरेटर के लिए हमने तीन फुट का स्पेस दिया है, क्योंकि ज़्यादातर जो रेफ्रिजरेटर हैं वो ढाई फुट के साइज़ में आ जाते हैं। बट अगर आप बात करते हैं डबल डोर फ्रिज की, तो डबल डोर जो फ्रीज होता है वो आपका तीन फुट के करीबन उनका साइज़ होता है। तो हमने जो इस वॉल के अंदर रेफ्रिजरेटर का जो डायमेंशन प्लान किया है वो तीन फुट का स्पेस प्लान किया है।
इसके बाद अगर आप देखेंगे तो हमने एक टॉल यूनिट यानी कि one and half feet by seven feet का यूनिट प्लान किया हुआ है। इसके कैबिनेट को हमने जो मार्किंग की हुई है वो एक नंबर की की हुई है। तो जो पहला कैबिनेट है हमारा वो हमारा टॉल यूनिट या पेंट्री यूनिट कहलाता है। इसके अंदर आपको दो तरीके के ऑप्शंस मिलते हैं। अगर आप चाहते हैं कि ये पूरा का पूरा यूनिट एक सिंगल शटर की तरह ऑपरेट करना चाहते हैं तो आप इसको सिंगल शटर के अंदर ऑपरेट कर सकते हैं। इसके अंदर आपकी जो है बारह बास्केट की एक पेंट्री यूनिट आती है जो सेवन फीट हाइट और वन एंड हाफ फीट के अंदर चौड़ाई में मिलती है। सेम यही यूनिट अगर आप चाहेंगे तो टू फीट के अंदर भी मार्केट में अवेलेबल है, आप उसको भी प्लान कर सकते हैं एज पर डायमेंशन। दूसरे नंबर का जो कैबिनेट है, जो टॉप कैबिनेट आप देख रहे हैं वाइट कलर में, इसके अंदर हमारा एक एडजस्टेबल शेल्फ होता है। आप चाहें अगर आप इसको आर ओ यूज़ करना चाहते हैं तो आर ओ भी इस कैबिनेट के अंदर प्लान कर सकते हैं। इस कैबिनेट को बॉटमलेस बनाया जाएगा अगर आप इसमें आर ओ प्लान करना चाहते हैं तो। और थर्ड नंबर का जो कैबिनेट है जो सिंक के बिल्कुल ऊपर है, उसके अंदर हमारा एक डिश रैक प्लान किया गया है जिसमें प्लेट, कटोरी, ग्लासेस इसमें प्लान कर सकते हैं। ज़्यादातर इसके अंदर जो है इसको बॉटमलेस बनाया जाता है जिससे कि उसका पानी जो है वो ड्रेन करके डायरेक्ट सिंक के अंदर आ सकता है। बट इसके अंदर एक डिप ट्रे भी होती है। अगर सपोज हमारा ये कैबिनेट सिंक के ऊपर प्लान नहीं किया जाता किसी कारणवश, तो उसके अंदर एक डिप ट्रे होती है जिसमें सारा पानी कलेक्ट हो जाता है और आप उसको बाहर निकाल के ड्रेन कर सकते हैं। अब इसके अंदर बात करते हैं नीचे के बॉटम कैबिनेट्स की। बॉटम कैबिनेट में अगर आप फोर नंबर देखते हैं तो फोर नंबर के अंदर दो लार्ज यूटेंसिल बास्केट प्लान की गई हैं। ये लार्ज यूटेंसिल बास्केट होती हैं आपके कुकर, पतीले, भगोने, जो हैवी यूटेंसिल्स होती है जिनका साइज़ ज़्यादा होता है बड़ा, उन्हीं यूटेंसिल्स के लिए ये कैबिनेट प्लान किया गया है। इसके अंदर हमारी दो बास्केट प्लान की गई हैं। और फिफ्थ नंबर पे हमारा जो है सिंक का कैबिनेट है। सिंक के कैबिनेट को हमने तीन फुट का साइज़ दिया है और इसके अंदर आपका डबल वॉल ड्रेन बोर्ड के साथ सिंक प्लान किया है। अगर आप चाहते हैं कि हमारा under sink R O plan किया जाए तो आपके थ्री फीट के कैबिनेट के अंदर आपका जो अंडर सिंक आर ओ है वो प्लान किया जा सकता है। तो अंडर सिंक आर ओ अगर आप अपने सिंक के कैबिनेट में प्लान करना चाहते हैं तो ध्यान रखिएगा कि वो कैबिनेट मिनिमम तीन फुट की चौड़ाई का होना चाहिए। इसको तीन फुट, साढ़े तीन फुट, चार फुट कुछ भी साइज़ आप ले सकते हैं, बट अगर आप तीन फुट से छोटा साइज़ लेते हैं तो पहली चीज़ तो ये है इसके अंदर डबल बोल आपका सिंक नहीं अवेलेबल हो पाएगा। दूसरी बात, इसके अंदर जो है बहुत ज़्यादा कंजस्टेड हो जाएगा, आपका डस्टबिन भी उसके अंदर प्लान नहीं कर पाएंगे और अंडर सिंक आर ओ उसका मैकेनिज्म और उसका जो टैंक होता है स्टोरेज टैंक वो नहीं आ सकता। तो आपको जो सिंक का कैबिनेट है वो तीन फुट मिनिमम रखना पड़ेगा। तो हमारी एक वॉल कंप्लीट होती है जिसके अंदर आपका सिंक एरिया, रेफ्रिजरेटर एरिया और पेंट्री एरिया, इन सभी के बारे में हमने डिस्कस किया है। अब हम चलते हैं अपनी दूसरी वॉल के पास। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा। आपके मन में कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा जिससे कि हम आपके उन सवालों का जवाब दे सकें।
दोस्तों कुकिंग वाली वॉल को जैसा कि आप देख ही रहे हैं, हमने लेफ्ट साइड में सबसे पहले टॉप कैबिनेट के अंदर सिक्स नंबर कैबिनेट जो माइक्रोवेव के लिए प्लान किया है, ये वॉल हैंगिंग कैबिनेट होगा। इसके बेनिफिट ये होते हैं कि अगर माइक्रोवेव हम काउंटर पे रखते हैं तो वो हिस्सा आपका ब्लॉक हो जाता है, और अगर ये वॉल कैबिनेट के अंदर प्लान किया जाता है तो नीचे से आपका देखेंगे काउंटर जो है वो बिल्कुल फ्री रहता है किसी भी काम करने के लिए। तो सिक्स नंबर का जो कैबिनेट है वो माइक्रोवेव के लिए प्लान किया है। सेवन नंबर और एट नंबर जो है वो आपका कैबिनेट है ग्लास यूनिट के लिए, यानी कि आपका क्रॉकरी यूनिट आप इसको कह सकते हैं। इसके अंदर अगर आप अपनी क्रॉकरी जो है वो रख सकते हैं। सेंटर में आपका टू फीट का चिमनी प्लान किया गया है और राइट साइड में सबसे स्टार्टिंग वाला जो कैबिनेट है नाइन नंबर जो है वो रोलिंग शटर है। जिस रोलिंग पैनल आपको जो है पी वी सी फिनिश में, एल्यूमिनियम फिनिश में और ग्लास फिनिश में, ये तीनों तरीके की फिनिश मार्केट में अवेलेबल है। इसका साइज़ दो फुट बाई साढ़े चार फुट का होता है। इसको आप अपने किचन में प्लान कर सकते हैं एज़ पर your budget. और अगर हम बात करते हैं, आप देखिए नीचे बॉटम कैबिनेट्स की, तो इसमें टेन नंबर जो है उसके अंदर एक एडजस्टेबल शेल्फ प्लान की गई है, यानी कि अगर आपको कैबिनेट के अंदर कोई यूनिट ऐसा रखना है, सामान ऐसा रखना है जिसकी हाइट ज़्यादा हो, तो आप इसके अंदर जो एडजस्टेबल शेल्फ है उसे उठा के नीचे रख सकते हैं, तो आपको टू एंड हाफ फीट की फुल हाइट मिल जाती है। और अगर आपका प्लान है कि इसके अंदर हमें छोटी हाइट के जार जो है वो रखने हैं, तो आप इसके अंदर एडजस्टेबल शेल्फ लगा के दो पार्ट्स में डिवाइड करके इसको यूज़ कर सकते हैं। इलेवन नंबर और थर्टीन नंबर, इन दोनों के अंदर अगेन यूटेंसिल बास्केट प्लान की गई है, जिसमें आप हैवी यूटेंसिल्स भी कह सकते हैं, या फिर इस तरीके से भी आप इसको प्लान कर सकते हैं कि जैसे कि पल्सेस होती है, राजमा, चना, ये सब जो है करीब वन के जी या वन एंड हाफ के जी के जार होते हैं, तो उनके लिए भी स्पेस चाहिए होता है। तो आप ये भी मान सकते हैं कि जो इलेवन नंबर और थर्टीन नंबर कैबिनेट है, इनको आप पल्सेस के लिए, चना, राजमा वगैरह के लिए रख सकते हैं। ट्वेल्व नंबर जो कैबिनेट है, ट्वेल्व नंबर कैबिनेट आपका जस्ट बिल्कुल कुकिंग के नीचे वाला कैबिनेट है। इसके अंदर हमने तीन ड्रॉर प्लान की हैं। इसमें सबसे ऊपर वाला जो यूनिट है, यानी फर्स्ट नंबर जो ड्रॉर है, वो हमने कटलरी के लिए प्लान किया गया है। इसमें नाइफ, स्पून, फॉक्स वगैरह रख सकते हैं। सेकेंड नंबर का जो आपका ड्रॉर है वो भी छोटा ड्रॉर है अगर आप देख रहे हैं तो तो इसके अंदर जो है आपका चकला बेलन काइंड ऑफ स्टफ, या इसके अंदर आपका नैपकिन्स और छोटे जो जार होते हैं जो चार इंची की हाइट में होते हैं, वो आप इसमें प्लान कर सकते हैं। और इसका जो लास्ट ड्रॉर है उसकी हाइट अगेन बड़ी हाइट दी हुई है, और इसके अंदर जो है आप अगेन अपने यूटेंसिल बास्केट जो बिल्कुल कुकिंग के टाइम पे यूज़ करे जाते हैं वो इसमें आप प्लान कर सकते हैं। फोर्टीन नंबर जो कैबिनेट है, यानी कि रोलिंग शटर के जो जस्ट बिल्कुल नीचे वाला कैबिनेट है, इसके अंदर अगेन आपका जो टेन नंबर कैबिनेट है उसी की तरह एक एडजस्टेबल शेल्फ प्लान की गई है, जिसके अंदर टेन नंबर कैबिनेट की तरह ही दो पार्ट्स में भी डिवाइड कर सकते हैं और सिंगल शटर की तरह इसको यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों जैसा कि आप जानते ही हैं कि आप डिज़ाइनिंग के बारे में तो हमने डिस्कशन कर लिया है, और अब बात करते हैं इसके रॉ मटेरियल की। तो रॉ मटेरियल के लिए जैसा कि आप जानते ही हैं कि हमें सबसे पहले ये ध्यान देना होगा कि जो हमारा कैबिनेट है या जो हमारे किचन का जो एरिया है वो टर्माइट जोन में आता है या नॉन टर्माइट जोन में आता है, क्योंकि इस जोन के अकॉर्डिंग ही आप अपने मटेरियल को प्लान कर सकते हैं। अगर आप इस टॉपिक को डिटेल में समझना चाहते हैं तो हमारा एक वीडियो इसके ऊपर पहले से पब्लिश हो चुका है, आप उसको हमारे इस चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों मटेरियल के लिए सबसे पहले अगर हम बात करेंगे कैबिनेट्स की, तो कैबिनेट के लिए हमारे पास मार्बल के partitions, commercial ply, boiling waterproof ply, H D H M R board, बोइलो, ये सब अवेलेबल होते हैं। अगर हम हार्डवेयर की बात करते हैं तो हार्डवेयर के अंदर हमारे हिंजेस जो हैं, एक नॉर्मल हिंजेस आते हैं, एक सॉफ्ट क्लोज हिंजेस आते हैं। ब्रांड टू ब्रांड इनका एस्टिमेट जो है वो फ्लक्चुएट करता है। अगर हम बात करते हैं इसके एसेसरीज़ की, यानी कि जो इसके इंटरनल जो ड्रॉर्स होते हैं, तो इंटरनल ड्रॉर के लिए आपके पास वायर बास्केट मार्केट में अवेलेबल है। वायर बास्केट के बाद हमारा एक प्लेटिनम सीरीज़ आता है जिसके अंदर आपका जो बॉर्डर्स होते हैं वो एस एस के पाइप होते हैं, नीचे एक बेकेलाइट की शीट होती है जिसके अंदर आपका वायर का कोई मैश नहीं होता है, यानी ये कोई भी सामान अगर आपकी बास्केट में गिरता है तो वो नीचे वाली बास्केट को बिना किसी इंटरप्शन के ऊपर ही रहता है। यानी अगर हमारा कोई भी चीज़, कोई भी मसाला अगर हमारा बास्केट के अंदर गिरता है तो बैकेलाइट शीट होने की वजह से वो नीचे वाली बास्केट के अंदर कभी भी डिस्टर्ब नहीं करता, उसके अंदर बिखरता नहीं है, तो ये इसका बेनिफिट होता है। और थर्ड नंबर पे हमारे पास आते हैं इनोटेक चैनल्स। इनोटेक चैनल्स के अंदर हमारा ये सॉफ्ट क्लोज चैनल मार्केट में अवेलेबल है, ये अलग अलग ब्रांड्स और अलग अलग साइजेस के अंदर अवेलेबल है, तो एज़ पर बजट आप इसको प्लान कर सकते हैं। दोस्तों अगर हम बाहर के फ्रंट पैनल्स की बात करते हैं तो इसके लिए हमारे पास जो ऑप्शन मार्केट में अवेलेबल हैं वो लेमिनेट सीरीज़ होती है, मेम्ब्रेन सीरीज़ होती है, U V gloss, acrylic gloss, P V C laminates, आपका P U gloss, Picasso pearl, और इसके बाद आपका जो है वीनियर पॉलिश वाले शटर, ये सारे अवेलेबल हैं। इसके अलावा जो है आजकल और भी बहुत सारी सीरीज़ मार्केट के अंदर अवेलेबल हो रही हैं। जैसे अगर आप इसमें ग्लास यूनिट को प्लान करना चाहते हैं तो उसके अंदर प्रोफाइल्स के अंदर आपके lacquered glass, tinted brown, tinted black colour के ग्लास अवेलेबल हैं। इस तरीके से आप इसको अपने किचन के साथ साथ अगर आप अपने घर में वार्डरोब भी बनाना चाहते हैं तो वो बहुत अच्छी और स्मार्ट वार्डरोब इससे प्लान कर सकते हैं। तो ये हमारा दस बाई दस का Parallel kitchen है जो हमने अभी डिस्कशन किया है। दस बाई दस का यू शेप किचन भी अभी हमारा पाइपलाइन के अंदर रेडी हो रहा है और बहुत जल्दी आप लोगों के लिए ये पब्लिश हो जाएगा। अगर आप इस तरह के वीडियो पसंद करते हैं और देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे कि आपको लेटेस्ट अपडेट सारे मिलते रहें और आपको ये वीडियोस का आप पूरा लाभ उठा सकें। अगर आपको लगता है ये वीडियो आपके किसी दोस्त यार या रिश्तेदार के काम आ सकती है तो उसके साथ शेयर कीजिएगा। आपने हमारे इस वीडियो को देखा सुना उसके लिए बहुत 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 धन्यवाद। जल्दी ही मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। Thank you.